राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोडी लालमीना जैपूर के सवाई मान सिंग अस्पताल में भरती हैं जहां लगातार सांसद किरोडी लालमीना से मुलाकात के लिए राजनेता ओ और एनस संगठनों के पदाधिकारियों के पहुँचने का सिलसिला जारी है इस दोरान SMS अस्पताल में लगातार VIP मुव्मेंट हो रहा है इसी कड़ी में राजस्थान सरकार में मंतरी मुरारी लाल मीना, वीजेपी सांसत बालकनाथ, राज्यसभास सांसत घंशाम तिवाडी और गूजर समाज के नेता वीजे बैसला ने SMS अस्पताल पहुँचकर डॉक्टर किरोडी लाल मीना से मुलाकात कर उनके स्वास्त की जान राज्यसभास सांसत डॉक्टर किरोडी लाल मीना से मिलने के लिए लगातार वी आईपी पहुँच रहे हैं अस्पताल और इस ख़बर पर अधिक जानकारी के लिए जुड़ते हैं हमारे जैपूर समवादाता मलकान के साथ में जी मलकान जिस तरीके से सांसत किरोडी लाल मीना की तबद बिगड़ी है धरने के बाद में और लगातार उनसे मिलने के लिए राजनेता पहुँच रहे हैं हालचाल पूछने के लिए क्या अपडेट आपके पास देखे बिलकुल राकी जी जिस तरह से सांसत किरोडी लाल मीना जब विरांगनाओं के साथ धरने पर बैटे थे तो उसके बाद में जब पुलिस दुआरा जो उनके साथ वर्ताव किया तो उनकी तब्याद खराब हो गई उसके बाद उन्हें जैपूर समस अस्पताल में करा है जहां पर उनका इलाज चल रहा है उसी को लेकर लगातार चाहे बीजेपी की बात करें चाहे कौंग्रेस की बात करें तमाम बड़े नेता सांसत करोडी लाल मीना से मिलने पहुंच रहे हैं और उनके स्वास्त की जानकारी ले रहे हैं हालांकि कल देर श्याम तक से मुरारी लाल मीना और बीजेपी के सांसत बालक नात और गंश्याम टिवाडी सहीत तमाम नेता पहुंचएं वहीं करणी सेना के राष्ट अद्धक्ष भी पहुंचे राष्ट अद्धक्ष ने तो यहां तक कह दिया कि सांसद क्रोडी लाल मिना किसी पार्टी से नहीं है यह आम जन के लिए अपने आवाज उठाते हैं तो इनके साथ हमेशे हमारी करणी समाज लगातार इनके साथ रही तो कुछ कांग्रेस के विदाहेकों ने तो अपनी फेस्बूक के पोश्ट पर डाला है कि जिस तरह से पुलिस ने जो बरताव किया है वो एक जनपरती निदी के साथ इस तरह से नहीं करना ताहिए तैसे में मुख्यमंत्रियासो गहलोत को इस पर संग्यान लेना ताहिए यह अमाम तरह के जो राजनेता हैं बड़े नेता हैं वो पहुंच रहे हैं और संसत किरोडिलाल मीना के स्वास्त के जानकारी ले रहे हैं जी धन्यवाद मलखान आपकर